नमस्कार दोस्तों, Pooja Designs and Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं इस topi का वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। वीडियो को कंप्लीट देखें और मेरे चैनल को Subscribe करें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले मैं आपको इसमें हमें topi की जो नाप लेनी है वो कैसे लेनी है, ये देखिए। टेप को इस तरीके से पकड़ते हुए यहाँ से हमें, ये देखिए, यहाँ से पूरे सिर पे इसको राउंड करना है। तो ये देखिए यहाँ मेरा बाईस इंच आया है, ये देखिए बाईस इंच आया। तो मैं इसमें एक इंच बड़ा कर लूँगी, बाईस में एक इंच हम इसमें ऐड कर देंगे तो हमारा तेईस इंच हो जाएगा। इस तरीके से राउंड जो आया है topi का हमारा वो आया है तेईस इंच। अब हमें सिर के इस हिस्से को छोड़ देना है क्योंकि यहाँ पर हमारी वो पट्टी आ जाएगी और यहाँ से हमें स्टार्ट करना है। यहाँ पर टेप को रखते हुए पीछे तक नीचे तक हमें गर्दन के जो हमारे यहाँ लास्ट पॉइंट है यहाँ तक हमें जाना है। मैं पीछे मुड़ के आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये ऐसे हमें नीचे झुकाते हुए ये मेरा चौदह इंच आ रहा है। तो चौदह में मैं दो इंच इसमें प्लस कर लूँगी तो हमारा सोलह हो जाएगा यहाँ पर सिक्सटीन इंच। बस ये दो ही नाप हमें topi में बनाने के लिए लेनी है। तो अब हम topi बनाना स्टार्ट करते हैं। अब हम मशीन पे आ गए हैं। मशीन पे देखिए मैंने ये जो हमने सिर का पूरा राउंड लिया था उसके लिए एक पट्टी काटी हुई है। तो इसकी जो चौड़ाई है ये पाँच इंच है। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। जितनी चौड़ी पट्टी आपको सिर पे राउंड पे रखनी है चार इंच की, तो मैं इसको तैयार में ये सवा चार इंच के लगभग रह जाएगी। ये देखिए इसको डबल में लगानी है हमें इस तरीके से, तो इसलिए ये हाफ हमारी यहाँ रह जाएगी। बो बनाने के लिए ये छोटा सा पीस लिया है मैं, जितनी बो आपको बनानी है उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। और जो हमने उसकी सिर की जो टोटल लंबाई चौड़ाई ली थी हमारी, उसके लिए मैंने ये सिक्सटीन बाई सिक्सटीन का एक पीस काटा हुआ है मेरा fabric वेलवेट में। ये देखिए। तो अब हम topi बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जो घेर है हमारा वो हम बनाते हैं। ये देखिए इसको पहले सबसे पहले हम इसको जॉइंट कर लेंगे।
ये देखिए जॉइंट हमने इसको कर लिया है। जॉइंट करने के बाद अब इसको सीधा करके और इसको हम डबल फोल्ड करेंगे। ये देखिए ऐसे पूरे को इस तरीके से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। अब ये देखिए यहाँ ये जॉइंट लगाया हमने, यहाँ से हमें मिला के जॉइंट से जॉइंट और फिर इसकी सिलाई करनी है। ये देखिए ये हमारी पट्टी तैयार हो गई है। अब पट्टी को हम साइड में रखते हुए अब ये देखिए मैंने ये Fabric लिया है जो हमने हमारी सिर की जो लंबाई चौड़ाई का था, तो इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए हमें फोर फोल्ड में करना है। अभी देखिए दोनों साइड से मैं इसको मेजर करती हूँ तो ये देखिए लगभग पौने नौ इंच का इधर है और पौने नौ इंच से ही इधर है। हम दोनों साइड से ये सेम है, तो हम इसमें देखिए यहाँ पर इसको पकड़ते हुए यहाँ पर इस तरीके से राउंड शेप बना देंगे।
ये देखिए ऐसे ये इसी पर हमें कटिंग करनी है। ये topi बनाना बहुत इजी है, आप पूरा वीडियो देखिए। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं अपने चैनल पर इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस डालती रहती हूँ। अब ये देखिए ये हमारा राउंड शेप में आ गया है। या तो आप इसको पूरा स्टिच कर सकते हैं मशीन से बड़ा टाँका लगा के, या फिर इसको आप हाथ से भी स्टिच कर सकते हैं। मैं आपको पूरे में एक बार राउंड में हमें स्टिच लगा लेनी है और इस तरीके से थोड़ा सा हमें बड़ा धागा मशीन से निकालना है। ये देखिए ये दोनों जो धागे हैं हमने बड़ा टाँका इसीलिए लिया है क्योंकि हमें यहाँ गैदरिंग करनी है। ये देखिए, और इसको एक धागे को फ्री छोड़ दें आप और एक धागे को पकड़ते हुए हल्के हाथ से धागा हमारा टूटे ना, और इसको इस तरीके से पूरे को हमें इकट्ठा करना है। सिर्फ एक ही धागे को पकड़ते हुए ये देखिए ऐसे। तो मैं इसको पूरे को इकट्ठा करके फिर आपको दिखाती हूँ। अभी देखिए इस तरीके से हमने इसमें पूरे में गैदर डाल लिए। अब इन दोनों धागों को हमें फ्री छोड़ना है और इस तरीके से एक बार इसको रख लें और एक आइडिया के तौर पर आप इसमें इस पट्टी को इस तरीके से लगा के देख लें। ये देखिए मेरा कुछ बड़ा ही आ रहा है, छोटा नहीं आ रहा। हम क्या करेंगे, इन दोनों धागों को यहाँ से जहाँ यहाँ से हम एक बार बांध लेंगे। बांधने से ये हमारे एज it is जो गैदर है वो वहीं रहेंगी और इस पट्टी को लगाएंगे तो हमारा छोटा बड़ा रहेगा, तो हम उसी के अंदर गैदरिंग और डाल सकते हैं। पट्टी से हमें छोटी, इसको छोटा नहीं लेना है, लगभग बराबर या थोड़ा बहुत बड़ा रहे तो आप ले सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से। अब ये देखिए, अब हमें सभी जगह लगभग बराबर बराबर इक्वल हो हमारी ये गैदरिंग, कहीं कम ज़्यादा नहीं रहे, थोड़ा ठीक कर लें। ये देखिए इस तरीके से करते हुए अब मैं इसको, इस पट्टी को इस तरीके से रख के ये जॉइंट हम लगाएंगे। अब ये देखिए बराबर से लेते हुए पट्टी को और इसको प्लेट्स को मिलाते हुए सिलाई हम इस पे लगा देंगे।
ये देखिए मैंने पूरे को बराबर करते हुए पूरे पर सिलाई लगा ली है। ये देखिए अब मैं इस पर पूरे पे इंटरलॉक भी कर लूँगी और इसको इस तरीके से हम ये देखिए ऐसे पलट लेंगे तो कुछ इस तरीके से इसका लुक आ जाएगा। देखिए ऐसे। अब क्या करना है, अब मैंने ये छोटा सा पीस लिया है, इसकी लंबाई चौड़ाई मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए 8 इंच इसकी लंबाई है और चौड़ाई लगभग 5 इंच है। तो अब क्या करना है, ये देखिए मुझे इसकी बो बनानी है। अब ये देखिए ये बो मैंने बना ली है। ये देखिए अब इसको हम इस तरीके से अटैच करेंगे। अटैच करने से पहले मैंने क्या लिया है, ये वाइट कलर के मोती लिए हुए हैं, इनको हम ये इसके जो सेंटर में इधर राउंड में हम लगाने वाले हैं। तो मैं यहाँ से स्टार्ट कर देती हूँ। ये देखिए ये देखिए, और इनको इस तरीके से यूँ राउंड में हम इसमें यहाँ पर लगा देंगे। अब ये देखिए पूरे धागे में पिरोते हुए इसको इस तरीके से यहाँ पर राउंड में आगे स्टिच कर देंगे। यहाँ से ये देखिए नीचे की साइड आधे में हमें मोती लगाना है, क्योंकि नीचे की साइड हमारा सिलाई में दब जाएगा, इसलिए वहाँ मोती लगाने से कोई मतलब नहीं है। ये देखिए इतना हमें लगाना है और इसको अच्छे से, ये धागा हमारा बीच बीच में ना दिखे, इसको अच्छे से पकड़ते हुए और यहाँ से इसको टाइट कसते हैं एक बार अच्छे से टक लगा के। ये, ये देखिए इस तरीके से ये बन गया। अब हमें कैप को लेना है और यहाँ से ये देखिए ऊपर जो ये हमारी गैदरिंग है इसके थोड़ा सा नीचे हमें लगभग एक इंच पर इसको अटैच करना है। अब ये देखिए ये मैंने लगा लिया, इसमें अटैच कर लिया है और ये topi हमारी सुंदर सी topi बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए कितनी सुंदर topi बनी है। और मैंने topi के कई वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड किए हुए हैं, आप छोटे बच्चों की भी topi का वीडियो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। ये देखिए ये मैंने ग्यारह बारह साल की गर्ल्स के लिए बनाए एक फैंसी topi है, इसे हम सर्दी में भी यूज़ ले सकते हैं। इसमें मैंने नीचे आप इसमें लाइनिंग लगा सकते हैं। ये देखिए कितना सुंदर हमारी topi बनकर रेडी हुई है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.